उत्तर प्रदेश में 69,000 शिक्षकों की भर्ती का मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है। सुप्रीम कोर्ट इस पर 23 सितंबर को सुनवाई करने वाला है। लेकिन इस पूरे मामले के साइड इफेक्ट क्या हैं, उस पर हम बात, एक याचिका दायर हुई है सुप्रीम कोर्ट में और हम इस बारे में बात कर रहे हैं नीतीश कुमार राय जी से, जिन्होंने याचिका दायर की है। और नीतीश जी यहाँ आइए, इसमें आपकी याचिका में बहुत सारे मुद्दे ऐसे उठाए गए हैं जिनमें याचिकाकर्ता जिन्होंने बीएड पास किया हुआ है उनके लिए भी समस्या हो जाएगी। और दूसरा मुद्दा हम आपसे ये पूछेंगे कि जो बैंकों से लोन लेकर लोगों ने इस मामले में अप्लाई किया था और सारी चीज़ें की हैं, ट्रेनिंग की है, सब कुछ किया है, उनके लोन रिकवरी को लेकर भी आपने मुद्दा उठाया है। तो ये बीएड वाला मामला क्या है? ये बिल्कुल नया साइड इफेक्ट आ रहा है
देखिए, बहुत बहुत धन्यवाद पहले तो आज तक को। और मेरा नाम नीतीश है। हम लोगों ने एक, चूँकि आपको जहाँ तक पता ही है सारे लोगों को कि एसएलपी इसमें फाइल हुई है बहुत सारी ग्रुपों, अलग अलग ग्रुपों से, तो इसमें हमने भी एक एसएलपी फाइल किया। और इसमें मेन जो मुद्दा है बीएड वालों के लिए, जो आपने सवाल पूछा, उसमें मुद्दा ये है कि बीएड वाले इसके बाद जाएंगे कहाँ, क्योंकि वो प्रभावित हो रहे हैं। 2023 में एक जजमेंट आया माननीय सुप्रीम कोर्ट, जिसमें कहा गया अगस्त में धीरेन्द्र शर्मा के जजमेंट में कि प्राइमरी में 1 से 5 तक के वाले में उत्तर प्रदेश में बीएड जो जिन्होंने किया है, बीएड पात्र लोग आगे से इसमें अप्लीकेबल नहीं होंगे, मतलब फॉर्म फिलअप नहीं करेंगे, तो ये वो रहेंगे, यथा स्थिति उनकी बनी रहेगी।
और अब तक जो कर चुके हैं वो, हाँ,
तो
लेकिन आरक्षण का मामला आएगा तो वो बाहर हो सकते हैं।
वो तो मामला सब जुडिशल कोर्ट में, तो ये ऐसा हुआ। तो इसमें बीएड वाले अगर इसमें अगर उनको जो कैंडिडेट सेलेक्टेड हैं उनको ये डर सता रहा है कि ये हम तो मेरिट बेसिस पे आए हैं सब, हम तो जो नोटिफिकेशन था वो हम सामान्य तरीके से आए, हमारी कोई गलती नहीं है इसमें। अगर इसमें प्रभावित हो जाएंगे तो फिर हमारा आगे का फ्यूचर क्योंकि बंद हो चुका है, वो हम प्राइमरी टीचर बन नहीं सकते आगे से। और दूसरा सबसे बड़ा मामला ये है कि उसमें
जो आर्थिक और मानवीय पहलू भी है इसमें।
जी, और उसमें एक और चीज़ मैं जोड़ना चाहूँगा उससे पहले कि उसमें बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो दूसरे डिपार्टमेंट से, ख़ासतौर से बच्चियाँ जो हैं, वो महिला वर्ग जो है, और बहुत लोग हैं जो अपना लेखपाल का जॉब, उत्तर प्रदेश पुलिस में जो भर्ती थे उनका जॉब, उसको कहीं ना कहीं उसमें से छोड़ के और इसमें ज्वाइन किया उन्होंने अपने सूटेबिलिटी के हिसाब से। तो और दूसरा आपने जैसा कि पूछा कि आर्थिक पहलू पे इसका क्या है, चूँकि मिडिल और लोअर मिडिल क्लास के बच्चे इसमें आते हैं प्राइमरी टीचर में, तो सामान्य इसमें परिवार से बच्चे आने वाले, उन्होंने बहुत सारी बेसिक के लिए घर से लेके होम लोन से लेके तमाम लोन ले रखा है बैंकों, तमाम लोन।
एजुकेशन लोन और ये तमाम,
और इसमें एक और चीज़ आपको मैं पॉइंट बता दूं कि इस बेसिस पे लोन जो दिया गया बैंकों द्वारा, इसमें ये नहीं दिया गया कि हम आपको पर्सनल आपके बेसिस पे दे रहे हैं, उनके जॉब के बेसिस पे लोन बैंकों ने दिया। और बैंक ने आनन फानन में माननीय हाई कोर्ट के जजमेंट ऑर्डर के बाद, डबल बेंच के ऑर्डर के बाद, इलाहाबाद के लखनऊ खंडपीठ के ऑर्डर के बाद, इन्होंने आनन फानन में बैंक ने नोटिफिकेशन इशू कर दिया उत्तर प्रदेश कोऑपरेटिव बैंकों ने कि हाँ, इसमें जितने लोगों को, टीचर्स को 69,000 वैकेंसी में दिया गया है लोन, उनको रिकवरी स्टार्ट कर दिया जाए और आगे के लिए लोन रोक दिया जाए।
मतलब कोढ़ में खाद जैसी स्थिति हो गई है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो इसमें ये मेन इशू बच्चों का ये है दिक्कत कि जबकि उन्होंने फिर वापस भी ले लिया, बट उनको एक डर सता रहा है बच्चों को कि हाँ, वो मेंटली एक तरह से कहें तो टॉर्चर टाइप की स्थिति उनकी बन गई है कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम फिर कहाँ से लोन भर पाएंगे आगे।
एक तलवार तो लटकाई दी ना। तो आपने यहाँ कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट के सामने कानूनी आधार के साथ ही ये मानवीय आधार भी लगाया है क्या?
जी हाँ, कानूनी आधार के साथ मानवीय आधार भी लगा है। बिल्कुल, हम अभी इसी बेसिस पे चल रहे हैं। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो सब मामला सब जुडिस है इसमें स्टे दिया है और 23 सितंबर को, 23 सितंबर को है मामला। इसमें रिटर्न सबमिशन सारे पक्षों से कहा गया है माननीय कोर्ट के द्वारा सबमिट करने।
आपने भी दाखिल कर दिया है।
हमने भी रिटर्न सबमिशन दाखिल करेंगे इस मामले में। और इस मामले में हम अभी चूँकि ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते चूँकि मामला सब जुडिस है, इस मामले में मेन इशू यही है जो बेसिक इशू है जो कि हम आपसे डिस्कस किए।
यानी कुल मिलाकर 69,000 shikshak bharti mamla ये सहायक शिक्षकों की भर्ती का था, 4 साल से अटक रहा है, लटक रहा है, भटक रहा है और इसमें अब सुप्रीम कोर्ट में एक बार फिर ये मामला सुनवाई के लिए आया है। लेकिन इसका सबसे बड़ा साइड इफेक्ट, जिसमें प्रभावित शिक्षकों का आर्थिक, पारिवारिक, सामाजिक और मानसिक उत्पीड़न जो हो रहा है, उसको लेकर भी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से गुहार लगाई है कि उनकी याचिका पर कानूनी तौर पर और साथ ही मानवीय आधार पर सहानुभूतिपूर्वक विचार किया जाए।